नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत Gadget Gyan से एक और नए फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हमारे पास यहां पर दो हैंडसेट्स हैं, Redmi note 10 Pro और Mi 11 lite। ये दोनों ही अपने बजट सेंट्रिक फोन्स हैं और दोनों ही फोन में काफी ज्यादा लोग कंफ्यूज हैं कि हम इन दोनों में से कौन सा फोन को यहां पर कंसीडर करें, क्योंकि दोनों ही फोन के अंदर ऑलमोस्ट आपको सेम स्पेक्स देखने को मिलते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। अब बात कर लेते हैं यहां पर दोनों ही फोन का जो आपको पूरा एक प्रॉपर डिफरेंशिएशन आपको मिलने वाला है और आपको एक क्लियरेंस मिलेगा कि आप इन दोनों हैंडसेट्स में से किसे चूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर चैनल पे नए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस पे जरूर क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे Mi 11 lite versus Redmi Note 10 Pro। सबसे पहले अगर हम बात यहां पर करें डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की, तो दोनों ही आप देख सकते हैं फ्रॉस्टेड ग्लास के साथ यहां पर आता है और दोनों में ही आपको यहाँ जो फ्रेम्स मिलेंगे, साइड फ्रेम्स, ये मिलने वाले हैं आपको प्लास्टिक के और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट्स स्कैनर आपको देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल अगर यहाँ पे डिजाइन और फिनिशिंग अगर आप देखते हैं तो दोनों के यहाँ पर बराबर ही है, किसी तरह का भी ज्यादा मेजर डिफरेंस यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, सिवाय कि थोड़ा Redmi note 10 Pro यहाँ पर थिक है और Redmi 11 lite यहाँ थोड़ा पतला आपको देखने को मिलता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है फोन का inhand feel की कैसा आपको आता है। टेक्निकली अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन अगर मैं अपना आपको बताऊं तो थोड़ा थिक फोन अगर रहता है तो inhand feel उसका अच्छा आता है। नो डाउट वहीं पर पतले फोन्स के अलग ही अपने बेनिफिट्स हैं, क्योंकि वो हल्के हो जाते हैं और वजन में कम होता है, तो जिसकी वजह से Mi 11 lite मैं यहां पर बोलूंगा कि जिनको पतला फोन और यहां पे हल्का फुल्का फोन चाहिए तो Mi 11 lite एक अच्छा ऑप्शन है। inhand feel काफी बढ़िया है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें Redmi note 10 Pro के बारे में तो Redmi note 10 Pro का inhand feel आपको ज्यादा बेटर मिलने वाला है, क्योंकि यहां पर एक प्रॉपर ग्रिप आपको मिलेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की Display. दोनों में ही आपको एच डी आर टेन Display मिलता है। इसके अलावा और भी सारे फीचर्स, जैसे कि Redmi note 10 Pro में अगर हम बात करें तो यहां पर आपको मिलता है 120 हर्ट्ज, वहीं Mi 11 lite में आपको मिलता है यहाँ पे 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो यहाँ पे 90 हर्ट्ज और 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट में अगर हम कंपैरिजंस करें तो यहाँ पे ज्यादा कुछ यहाँ पर डिफरेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि 90 हर्ट्ज और 120 हर्ट्ज में मेजर डिफरेंसेस आपको नहीं देखने को मिलेंगे जब तक कि यहाँ पर फुल या फिर फ्लूइड Display जिसे हम कहते हैं, जो वन प्लस के फोन्स में होते हैं, तो जब आप उसमें इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको ज्यादा वहां पे डिफरेंस महसूस होगा। लेकिन टेक्निकली यहां पर जो बजट सेंट्रिक फोन्स होते हैं तो यहां पे 90 हर्ट्ज और 120 हर्ट्ज में ज्यादा आपको मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है। जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं कि दोनों ही फोन में यहां पर स्मूदिंग, काफी ज्यादा स्मूथ है स्क्रोलिंग, तो किसी भी तरह का यहां पर आपको ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं आने वाला है। बाकी आपकी कंप्लीटली चॉइस होती है कि आप 90 हर्ट्ज के साथ जाना चाहते हैं या फिर 120 हर्ट्ज के साथ। तो Display में यहां पर मैं बोलूंगा कि दोनों ही फोन अच्छे हैं, लेकिन वहीं अगर मैं बात करूं तो ब्राइटर कौन सा ज्यादा है तो Redmi note 10 Pro आपको ज्यादा ब्राइटर दिखने वाला है in comparison to Mi 11 lite।
आउटडोर यूनिट्स, अगर आउटडोर में आप जाते हैं, बाहर में अगर फोन को इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा नहीं कि आपको दिक्कत होगा दोनों ही फोन को इस्तेमाल करने में, किसी भी तरह की आपको ज्यादा परेशानी नहीं होने वाली है, क्योंकि दोनों इनफ ब्राइट है। लेकिन टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो जो पीक ब्राइटनेस होती है वो पीक ब्राइटनेस आपको Redmi note 10 Pro में ज्यादा देखने को मिलेगा, Mi 11 lite में थोड़ा कम। तो टेक्निकली अगर आप यहां पर Display से आपको ज्यादा कुछ फर्क नहीं महसूस होता है तो फिर आप दोनों में से किसी को भी चूज आउट कर सकते हैं। दोनों में ही यहां पर आपको कॉर्निंग ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाता है, तो एक अच्छी चीज है। साइड अगर हम बात करें यहाँ पर Display और व्यूइंग की, तो व्यूइंग दोनों के ही काफी कमाल के हैं, बहुत अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एंटरटेनमेंट का। तो एंटरटेनमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो एंटरटेनमेंट के मामले में अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो दोनों में ही आपको यहाँ नीचे की तरफ आपको स्पीकर्स तो दिखते ही दिखते हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ यहाँ पर Redmi note 10 Pro में अगर आप देखिएगा तो ऊपर में आपको एक स्पीकर दिखता है, लेकिन Mi 11 lite में आपको सिंगल स्पीकर मिलता है। सिंगल स्पीकर इन टर्म्स आपको यहां पर एक ये वाला मेन वाला मिलेगा, लेकिन ईयर पीस वाला जो स्पीकर होता है वही यहां पर आपका स्पीकर में कन्वर्ट हो जाता है। तो स्टीरियो स्पीकर इसमें मिलता है, लेकिन टेक्निकली इसमें सिर्फ दो स्पीकर्स हैं। वहीं Redmi note 10 Pro में अगर आप यहां पे देखेंगे तो आपको तीन स्पीकर्स मिलते हैं, एक नीचे की तरफ, एक ईयर पीस और एक यहां पर आपको ऊपर की तरफ। तो टोटल तीन स्पीकर्स मिलते हैं, जो कि इसमें आपको दो ही मिलता है। अगर लाउडनेस की बात करें तो ज्यादा यहां पर मेजर डिफरेंस नहीं है लाउडनेस में, दोनों ही यहां पर इक्विवेलेंट है लाउडनेस के मामले में। तो Audio यहां पर काफी ज्यादा क्लियर है दोनों का। हाँ, नो डाउट थोड़े बहुत वाइब्रेशंस आपको दोनों में ही देखने को मिलते हैं अगर आप फुल वॉल्यूम पे यहाँ पे गाना या फिर कुछ भी अगर आप वॉच आउट करते हैं। लेकिन आज के समय में अभी आप देखिएगा टेक्निकली तो वाइब्रेशंस ऑलमोस्ट सभी फोन्स में फुल वॉल्यूम पे आ रहा है। टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो यहां पर डुअल स्पीकर होने की वजह से आपको एक स्टीरियो इफेक्ट मिलेगा, तो एक अच्छा चीज है कि थोड़ा यहां पर बेटर परफॉर्मेंस और Audio एक्सपीरियंस यहां पर आपको मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं यहां पर Camera को लेके, क्योंकि Camera मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक सबसे ज्यादा चॉइस हो जाता है कि भाई Camera यहां पर किसी भी डील को ब्रेक कर सकता है या फिर मेक कर सकता है। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज हम यहाँ पे पहले बात करने वाले हैं कि दोनों का यहाँ पे डिजाइन जो है काफी ज्यादा प्रीमियम है। ऐसा नहीं है कि Redmi note 10 Pro ज्यादा बेटर लगता है और Mi 11 lite थोड़ा खराब, या फिर वैसा ही उल्टा अगर हम बात कर लें, दोनों ही हैंडसेट्स यहाँ पे कमाल के लगते हैं। और दोनों का अगर आप यहाँ पे Camera का देखते हैं तो Camera बहुत ही डिफरेंट है। ये एक चीज मुझे मानना होगा और काफी मुझे अच्छा यहाँ पे लग रहा है कि Xiaomi यहाँ पर काफी अच्छे एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है डिजाइन के मामले में। तो यहाँ पर Camera आप देख सकते हैं, Redmi note 10 Pro में आपको मिलने वाला है 64 plus 8 plus 5 plus 5 megapixel, वहीं आपको Mi 11 lite में मिलेगा 64 plus 8 plus 5 megapixel। तो इसमें आपको मिलता है चार Camera और इसमें आपको मिलता है तीन Camera. टेक्निकली अगर मैं बात करूं यहां पर तो दोनों ही फोन के कैमराज मुझे काफी अच्छे लगे, दोनों ही यहां पर काफी अच्छे इमेजेस क्लिक कर लेता है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल मिलता है। तो हमने यहां पर कुछ इमेजेस क्लिक आउट किए हैं। सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगा इन दोनों हैंडसेट का वो था कि यहां पर एक्सपोजर को बैलेंस करना। आप यहां पे देख सकते हैं कि काफी बार जो भी मैंने इमेजेस यहां पे खींचे हैं पीछे की तरफ से बहुत ज्यादा सनलाइट आ रहा है, लेकिन दोनों ही हैंडसेट ने यहां पर काफी अच्छा कंट्रोल इसे किया हुआ है, जो कि मैं इंप्रेस्ड हुआ इसके Camera के परफॉर्मेंस से।
फ्रंट Camera की अगर मैं बात करूं तो यहां पर फ्रंट Camera में भी दोनों ही अच्छे यहां पे परफॉर्मेंसेस दे रहे हैं आपको। 16 मेगापिक्सल का आपको Camera मिलता है दोनों में ही, लेकिन टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो इंडोर लाइट कंडीशंस में मुझे Mi 11 lite का थोड़ा यहां पे कॉम्प्रोमाइज लगा। सॉफ्ट टोन्स यहां पर ये ज्यादा फोकस करता है, सॉफ्ट टोन्स पे ज्यादा क्लिक करता है। तो टेक्निकली मैं बोलूंगा कि थोड़ा Mi 11 lite का मुझे यहाँ पे एक ड्रॉबैक लगा। लो लाइट कंडीशंस में यहाँ पर जो इंडोर इमेजेस होते हैं उसमें भी थोड़ा कॉम्प्रोमाइज्ड है Mi 11 lite के अंदर। वहीं हमने इन दोनों फोन्स में फ्रंट और रियर Camera से कुछ वीडियो भी शूट्स किए हैं। वीडियो की क्वालिटी दोनों में ही अच्छी आई हुई है। ओवरऑल यहां पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि इसकी वीडियो की क्वालिटी कैसी है। तो वीडियो मुझे यहां पर काफी ज्यादा स्टेबल लगा। दोनों के ही वीडियोस यहां पर ऑलमोस्ट अच्छे परफॉर्म यहां पर दे रहे हैं। परफॉर्मेंस दोनों का ही बढ़िया निकल के आ रहा है। लेकिन जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है इमेज की क्वालिटी में। तो वीडियो तो यहाँ पे ठीक है, लेकिन इमेज में यहाँ पर अगर मुझे एक दोनों में से अगर चूज करना हो तो अगर रियर Camera में आपको ज्यादा इंटरेस्ट है तो दोनों में से किसी को भी आप पिक कर सकते हो, ज्यादा यहाँ पे डिफरेंस नहीं है, 19-20 का फर्क है। लेकिन अगर फ्रंट Camera से आपका डील यहां पर बन सकता है या बिगड़ सकता है तो उस केस में मैं बोलूंगा कि यहां पे Redmi note 10 Pro को ही आप चूज करें तो बेटर होगा। नो डाउट ये अपडेट्स के साथ और भी ज्यादा फिक्स आउट किया जा सकता है। दोनों में सेम सेंसर मिलता है सैमसंग का जी डब्ल्यू थ्री, लेकिन टेक्निकली अगर मुझे यहाँ पे रेटिंग देना हो दोनों हैंडसेट्स में तो Redmi note 10 Pro मुझे बेटर लगे। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज थी यहाँ पे मैक्रो शॉट्स, क्योंकि मैक्रो शॉट्स आजकल लोग बहुत ज्यादा ले रहे हैं। तो मैक्रो शॉट्स भी हमने यहाँ पर कुछ क्लिक आउट किए। तो मैक्रो शॉट्स में यहाँ पर दोनों ने ही काफी बेहतर परफॉर्म किया है। लेकिन वहीं इंडोर कंडीशंस में जब हमने यहाँ पे मैक्रो शॉट्स लिए दोनों ही हैंडसेट्स थे तो Redmi note 10 Pro का यहाँ पर काफी बेटर निकल करके आया in comparison to Mi 11 lite। लेकिन टेक्निकली यही जब आप आउटडोर में मैक्रो शॉट्स लेते हैं तो सबसे अच्छी चीज ये लगा कि दोनों ही Camera यहां पर जबरदस्त परफॉर्म कर रहे थे और मैक्रो शॉट्स आपको लाजवाब निकाल के दे रहे थे। तो मैक्रो शॉट्स के लिए दोनों यहां पे फैंटास्टिक परफॉर्म आउट कर रहा है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहां पर Battery को लेकर के। तो दोनों ही हैंडसेट में यहां पर 33 वॉट चार्जिंग के साथ आता है और सबसे बड़ी चीज है कि यहां पर Redmi note 10 Pro में आपको मिलता है 5000 mAh की Battery, वहीं आपको Mi 11 lite में मिलता है 4250 mAh की Battery. तो टेक्निकली अगर आप देखेंगे यहां पर लंबे समय तक Battery चाहिए तो Redmi note 10 Pro is a good choice. लेकिन वही मैं बोल रहा हूं कि जब भी कोई डिजाइन पतला होता है या फिर कोई भी फोन लाइट वेट होता है तो वहां पर उस केस में वहां पे Battery में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज रहता है। तो टेक्निकली ये लाइट वेट है, इसकी अपनी ही फायदे हैं, तो जिसकी वजह से यहाँ पे Battery को थोड़ा कम किया गया। और बट ऑब्वियस है कि जब भी कोई फोन लाइट होता है तो उसका वजन यहाँ पे कम करने के लिए Battery को ही सबसे पहले कॉम्प्रोमाइज किया जाता है। तो दोनों ही फोन Battery के मामले में मैं बोलूंगा कि अपने अपने हिसाब से अच्छे हैं, डिपेंड करता है कि आपको यहां पर कितना यूसेज है और आप किस हिसाब से कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं। तो टेक्निकली यहाँ पे दोनों ही फोन Battery वाइज काफी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देता है। दोनों में ही यहाँ पे जो मैंने नोटिस किया, no doubt one and half day के आसपास चला जाता है। अब आप बोलेंगे कि 5000 एम एच है या 4250 एम एच और दोनों वन एंड हाफ डे, डिपेंड करता है कि यहाँ पर आपका यूजिंग स्टाइल क्या है, वो सबसे ज्यादा मैटर करता है। तो जिसकी वजह से दोनों में से यहाँ पर अगर Battery हैवी सिर्फ नंबर्स के मामले में चाहिए तो definitely this one is the good one. बाकी अगर आपको लगता है कि MIUI 12 की वजह से Battery ऑप्टिमाइजेशन में और भी ज्यादा इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो दोनों में से आप किसी को भी चूज कर सकते हैं, आसपास का ही Battery परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। दोनों ही फोन में ऑलवेज ऑन Display का फीचर तो दिया गया है, लेकिन ऑलवेज ऑन Display यहां पर टेक्निकली हमेशा यहां पर ऑन नहीं रहता है। MIUI ऑप्टिमाइजेशंस को बंद करने पर दोनों में ही यहां पर ऑलवेज ऑन Display अच्छे से काम करता है। ओवरऑल फोन काफी बढ़िया है, इसमें 3.5 mm जैक मिलेगा, mi 11 lite में आपको नहीं मिलता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 3.5 mm जैक मिलेगा, दोनों में ही IR ब्लास्टर है, लेकिन नीचे की तरफ अगर आप देखते हैं तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। Redmi note 10 Pro में आपको मिल जाता है SD कार्ड लगाने का भी ऑप्शन, लेकिन mi 11 lite में आपको यहाँ पे ट्रिपल वाला ऑप्शन नहीं दिखता है। SD कार्ड इसमें भी लगा सकते हैं आप, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो सिम कार्ड या फिर एक सिम और माइक्रो SD, लेकिन Redmi note 10 Pro में आप दो सिम कार्ड और एक माइक्रो SD लगा पाएंगे। तो ओवरऑल दोनों ही फोन के अपने अपने फायदे हैं। उम्मीद करता हूं कि सारी जानकारियां मैंने आपको दे दी है दोनों फोन के बारे में। अब आपको यहां पर ऑलमोस्ट क्लियर आउट हो जाएगा कि आप दोनों में से किसे यहां पे चूज करना चाहते हैं। दोनों ही फोन 732G चिपसेट के साथ आता है, जो कि काफी अच्छा परफॉर्मेंस यहां पे देने वाला है। तो उम्मीद करता हूं कि काफी सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे कि दोनों में से कौन से फोन्स को यहां पर आप चूज आउट कर सकते हैं। Camera एक मेजर चीज होता है, वो भी मैंने आपको यहाँ पे कुछ इमेजेस आपको मैंने शो आउट कर दिया। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।